Hello friends, welcome back to my channel Lata Ki library. आज मैं आपके साथ बहुत ही खूबसूरत पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं, gents half sweater, full sweater, jacket. इसके अलावा आप इस पैटर्न को girls sweater, ladies sweater, cardigan, koti, jacket, long sweater, बच्चों के ऑल प्रोजेक्ट, कैप आदि में अप्लाई कर सकते हैं। बन के बहुत ही खूबसूरत हमारा ये पैटर्न आ जाता है और फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। सबसे पहले हम अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से फंदे डालेंगे, फिर कोई सा भी बॉर्डर पैटर्न बना के कंप्लीट कर लेंगे। बॉर्डर पैटर्न कंप्लीट होने के बाद हमने दो बेस रो बना के कंप्लीट कर लेनी है। दो बेस रो जब हमारी कंप्लीट हो जाएंगी तो फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होगा। तो देखिए फ्रंट साइड से first base row border complete होने के बाद फ्रंट साइड से हमारी फर्स्ट बेस रो देखिए, पहला फंदा उतार लेंगे, धागा अपनी साइड करेंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, फिर धागे को देखिए ऐसे फोल्ड करके आगे करेंगे। ये धागे को फोल्ड करके आगे करना है, दो फंदे इस तरीके से देखिए ये उल्टे बुन लेंगे। ये दो फंदे हमने उल्टे बुने, फिर धागे को देखिए ऐसे पीछे से खींच लेंगे इस तरीके से। अब देखिए फिर हम धागे को फोल्ड करके आगे लाएंगे और देखिए जिस सिरे से हम बुनाई कर रहे हैं उसी सिरे से हम बुनाई करेंगे और दो फंदे उल्टे बुनेंगे। इस तरीके से दो फंदे हमने उल्टे बुने, फिर धागे को हम ऐसे पीछे से खींच लेंगे, ये देखिए। फिर नेक्स्ट देखिए धागा अपने साइड करेंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, फिर धागा पीछे करेंगे, तीन फंदे सीधे, एक दो तीन, तीन फंदे सीधे, फिर धागा अपने साइड करेंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे। ये एक फंदा हमने उल्टा बुन लेना है। फिर धागे को देखिए ऐसे फोल्ड करके आगे लाएंगे और दो फंदे उल्टे बुनेंगे। ये दो फंदे हमने उल्टे बुन दिए, फिर धागा ऐसे पीछे से खींच लेंगे, फिर एक बार और धागे को फोल्ड करके ऐसे आगे लाएंगे और दो फंदे उल्टे बुनेंगे, एक दो, फिर धागे को ऐसे पीछे खींच लेंगे, ये देखिए। फिर एक फंदा उल्टा बुन लेना है, धागा पीछे, तीन फंदे सीधे बुन लेंगे, फिर एक फंदा उल्टा, ये देखिए। फिर लास्ट का फंदा सीधा बुन लेंगे। ये देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फर्स्ट बेस रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए रॉन्ग साइड से सेकंड बेस रो, पहला फंदा उतारेंगे इस तरीके से, फिर धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, तीन फंदे उल्टे, ये तीन फंदे उल्टे आ जाएंगे, एक फंदा सीधा आ जाएगा, फिर देखिए एक, दो, तीन, चार, चार फंदे उल्टे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, तीन फंदे उल्टे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, चार फंदे उल्टे, फिर एक फंदा सीधा आ जाएगा, लास्ट का फंदा उल्टा। तो देखिए ये रॉन्ग साइड से हमारी सेकंड बेस रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो। अब देखिए पैटर्न की फर्स्ट रो, पहला फंदा उतारेंगे, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, फिर धागे को फोल्ड करके ऐसे आगे लाएंगे, दो फंदे उल्टे, ये दो फंदे हमने उल्टे बुन लेने हैं। फिर धागा ऐसे पीछे खींच लेंगे, फिर धागे को ऐसे फोल्ड करके आगे लाएंगे। देखिए जिस सिरे से हम बुनाई कर रहे हैं उसी सिरे से हम आगे बुनाई करेंगे। तो देखिए दो फंदे उल्टे बुनेंगे और देखिए फिर ऐसे धागे को खींच लेंगे, ये देखिए फिर एक फंदा उल्टा आ जाएगा, धागा पीछे। अब देखिए नेक्स्ट हमने तीन फंदों में पैटर्न डालना है, तो एक फंदा आगे करेंगे और जो सेंटर का फंदा है इसकी चेन में आएंगे और देखिए फर्स्ट होल छोड़ेंगे, सेकंड होल में ऐसे सिलाई डालेंगे और एक फंदा बना लेंगे। इस तरीके से एक फंदा बनाएंगे, फिर तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, तीन फंदे सीधे, फिर उसी होल में हम ऐसे सिलाई डालेंगे इस तरीके से और देखिए एक फंदा बना लेंगे। ये देखिए इन फंदों को हमें मीडियम लूज बनाना है। फिर धागा अपनी साइड करेंगे, एक फंदा उल्टा, फिर धागे को ऐसे फोल्ड करके आगे लाएंगे और देखिए नेक्स्ट हमें दो फंदे उल्टे बुनने, ये दो फंदे उल्टे बुने, फिर धागा पीछे खींच लेंगे, फिर धागे को फोल्ड करके आगे लाएंगे। ये देखिए ये दो फंदे उल्टे बुनेंगे, फिर धागे को ऐसे पीछे खींच लेंगे इस तरीके से, फिर एक फंदा उल्टा आ जाएगा। नेक्स्ट देखिए ये तीन फंदों में पैटर्न आएगा, तो देखिए आगे वाला फंदा छोड़ के जो सेंटर वाला फंदा है इसकी चेन में आएंगे और सेकंड होल में हमने सिलाई डालनी है, एक फंदा बना लेना है, फिर तीन फंदे सीधे बुनेंगे इस तरीके से। फिर देखिए उसी होल में हम सिलाई डालेंगे और एक फंदा बना लेंगे इस तरीके से। ये देखिए ये एक फंदा बना लेना है, फिर धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, लास्ट का फंदा सीधा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। फर्स्ट रो में जितने भी फंदे होंगे हमने यही प्रोसेस रिपीट करते हुए अपनी फर्स्ट रो कंप्लीट कर लेनी है। अब देखिए रॉन्ग साइड से पैटर्न की सेकंड रो, पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे कर लेंगे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड। अब देखिए फ्रंट साइड की तरफ से देखिए जो फंदा हमने ये एक्स्ट्रा बनाया है इसको हम बिना बुने उतार लेंगे। फिर नेक्स्ट हम तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, एक, दो, तीन। फिर देखिए जो एक एक्स्ट्रा फंदा बनाया है इसको हम बिना बुने उतार लेंगे। फिर धागा पीछे, एक फंदा सीधा, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार। धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड। अब देखिए जो एक्स्ट्रा फंदा बनाया है इसको हम बिना बुने उतारेंगे, तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन। फिर देखिए जो एक्स्ट्रा फंदा है इसको हम बिना बुने उतारेंगे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार। लास्ट का फंदा एक सीधा आ जाएगा और एक उल्टा आ जाएगा। तो देखिए रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की थर्ड रो। थर्ड रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, एक फंदा उल्टा, फिर धागे को फोल्ड करके आगे लाएंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, फिर धागा पीछे खींचेंगे, फिर धागे को ऐसे फोल्ड करके लाएंगे आगे, दो फंदे उल्टे, फिर धागा ऐसे पीछे खींच लेंगे। फिर देखिए एक फंदा उल्टा, धागा पीछे। अब देखिए जो ये एक्स्ट्रा फंदा है इसको हमने ऐसे सीधी साइड से ऐसे सिलाई डालनी है इसमें और इसको बिना बुने उतार लेना है। फिर नेक्स्ट फंदा सीधा बुनेंगे। फिर देखिए जो फंदा हमने बिना बुने उतारा है आगे वाले फंदे के ऊपर से उतार के इसको स्लिप कर देंगे। फिर देखिए एक फंदा सीधा। अब देखिए नेक्स्ट फंदा है और जो एक्स्ट्रा फंदा इन दोनों को एक साथ बुनेंगे। तो देखिए सीधी साइड से सिलाई डालेंगे, दो का एक कर लेंगे। इस तरीके से देखिए ये हमारा पैटर्न आने लग गया। फिर एक फंदा उल्टा, धागे को फोल्ड करके आगे लाएंगे। फिर देखिए दो फंदे इस तरीके से उल्टा बुनना है और फिर धागा ऐसे पीछे खींच लेंगे। फिर धागे को ऐसे फोल्ड करके आगे लाएंगे और देखिए ये दो फंदे उल्टे बुनेंगे। फिर धागा ऐसे पीछे कर लेंगे, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे करेंगे और देखिए जो बिना बुना फंदा है इसको हम ऐसे सिलाई में उतार लेंगे इस तरीके से। फिर एक फंदा सीधा। अब देखिए जो फंदा हमने ये बिना बुने उतारा है आगे वाले फंदे के ऊपर से उतार के इसको स्लिप करेंगे। फिर एक फंदा सीधा बुनेंगे। फिर नेक्स्ट देखिए हमने दो फंदे एक साथ बुनने, एक बुना हुआ और एक एक्स्ट्रा। तो सीधी साइड से हम ऐसे सिलाई डालेंगे, दो का एक कर लेंगे। फिर एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, लास्ट का फंदा सीधा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारे पैटर्न की थर्ड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए रॉन्ग साइड से फोर्थ रो, पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे कर लेंगे, एक फंदा सीधा, तीन फंदे उल्टे, फिर एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, चार फंदे उल्टे, धागा पीछे एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, एक दो तीन, तीन फंदे उल्टे, धागा पीछे एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, चार फंदे उल्टे, धागा पीछे एक फंदा सीधा, लास्ट का फंदा उल्टा। तो देखिए रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की फिफ्थ रो। अब फिफ्थ रो में हमारा पैटर्न रिपीट होगा। फिफ्थ रो को हमने फर्स्ट रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करना है। तो देखिए रिपीट रो, पहला फंदा उतार लेंगे, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, फिर धागे को फोल्ड करके आगे लाएंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे इस तरीके से, फिर धागा ऐसे पीछे खींच लेंगे, फिर धागे को फोल्ड करके आगे लाएंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, फिर धागे को ऐसे पीछे खींच लेंगे, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे करेंगे। अब देखिए नेक्स्ट हमने तीन फंदों में पैटर्न डालना है। तो देखिए जो सेंटर का फंदा है इसकी चेन में आएंगे और सेकंड होल में, फर्स्ट होल छोड़ेंगे, सेकंड होल में हम सिलाई डालेंगे और एक एक्स्ट्रा फंदा बना लेंगे। देखिए इस फंदे को हमें मीडियम लूज बनाना है, फिर तीन फंदे सीधे बना लेने हैं इस तरीके से। फिर देखिए उसी होल में हम सिलाई डालेंगे, एक और एक्स्ट्रा फंदा बना लेंगे इस तरीके से, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा। फिर देखिए ऐसे धागे को फोल्ड करके आगे लाएंगे, एक दो, दो फंदे उल्टे, धागा ऐसे पीछे खींचेंगे, फिर धागे को फोल्ड करके आगे लाएंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, एक दो, फिर धागे को ऐसे पीछे खींच लेंगे, फिर एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे। नेक्स्ट फंदों में पैटर्न आएगा। तो देखिए जो सेंटर वाला फंदा है इसकी चेन में आएंगे और सेकंड होल में सिलाई डालेंगे, एक एक्स्ट्रा फंदा बना लेंगे, फिर तीन फंदे सीधे, ये देखिए, फिर उसी होल में हम सिलाई डालेंगे और इस तरीके से एक फंदा बना लेंगे, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, लास्ट का फंदा सीधा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फिफ्थ रो कंप्लीट हो गई। फिफ्थ रो में हमारा पैटर्न रिपीट हो रहा था। फिफ्थ रो को हमने पैटर्न की फर्स्ट रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट किया। बैक साइड से जो सिक्स रो आएगी उसको हम सेकंड रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। इस तरह हम अपने पैटर्न को रिपीट करते जाएंगे और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.